हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो हम रोज़ के रोज़ बहुत ज़्यादा गलत कर जाते हैं काफ़ी बार, और जिसके कारण हमारे जो फूल हैं वो अच्छे से नहीं आते हैं। कॉमन गार्डनिंग मिस्टेक जो हम विंटर गार्डन में करते हैं वो आज आपको मैं दिखाऊँगा और उसको आप कैसे सही कर सकते हो उसके बारे में भी आज आपको पता चलेगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप पहले देख सकते हो मेरे पौधे सभी डेलिया के कितने अच्छे चल रहे हैं और पीछे से पेटूनिया भी फूलों के साथ बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। सबसे पहला दोस्तों जो हमारे पास पॉइंट है वो है पॉट सिलेक्शन। हमें गमले का चुनाव कैसे करना चाहिए। काफ़ी बार हमारे जैसे मैं भी काफ़ी बार मिस्टेक कर जाता हूँ। जैसे हमें पता है कि ये जो पॉट है ये आठ इंची का है और इसमें हम कोई भी सीजनल लगा सकते हैं, पर कुछ सीजनल ऐसे होते हैं जो ज़्यादा जल्दी से नहीं बढ़ते हैं, उनको छोटे पॉट ही पसंद रहते हैं, शैलो पॉट, जिसमें से सबसे पहला पौधा आता है पेंसी। अगर आप दोस्तों इसकी पौध लगाएंगे पेंसी की एक, यहाँ से ये बढ़ने को बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगी और कहीं ना कहीं फिर भी आपकी स्पेस थोड़ी बहुत बच जाएगी जब इसका सीज़न ओवर होने वाला होगा। अगर हम बात करें पेटूनिया की, पेटूनिया के लिए यही पॉट बेस्ट रहता है क्योंकि उसकी स्प्रेडिंग एक महीने में लगभग मैक्स में हो जाती है। इसके कारण दोस्तों पॉट हमेशा वो चुनें जो पौधे को पसंद है। पेंजी को अगर हम बात करें, जैसे पेंजी एलाइसम हो गए, इनको आपने ज़्यादा से ज़्यादा छः इंची का गमला देना है और बड़े गमले में अगर लगाना चाहें दो पौधे लगा सकते हैं। उसके साथ क्या रहेगा, पौधा थोड़ा सा सही रहेगा। ज़्यादा पॉट बड़े लेने के कारण ये भी एक प्रॉब्लम आ जाती है कि मॉइस्चर लेवल ज़्यादा होने के कारण पौधा जड़ से अलग होकर फंगस के कारण मर जाता है। तो पॉट सिलेक्शन दोस्तों आपको बहुत ध्यान से करनी चाहिए जो भी आप पौध लगाना चाहते हो। पेटूनिया के लिए ये बेस्ट रहता है। पेंजी एलाइसम जिनकी स्प्रेडिंग थोड़ी सी कम होती है, पौधे छोटे रहते हैं, तो उनके लिए छोटा छः इंची का गमला ही आप चुनें। और जो दोस्तों दूसरा पॉइंट रहता है वो हमें जैसे पौधे को धूप चाहिए उसके हिसाब से रहता है। हम जो कोई नया पौधा लेकर आते हैं, काफ़ी बार नर्सरी वालों ने वो वहाँ पे रखा होता है जहाँ पे धूप कम आती है, पर हम वो चीज़ को नोटिस ही नहीं करते हैं। काफ़ी बार हम अपने घर पे लेकर आते हैं, उस पॉट पे उनको रख देते हैं जहाँ पे इनको आठ घंटे की धूप मिलती है, जिसमें से कुछ पौधे हैं कार्नेशन तो चलो पूरी धूप में भी चल जाता है, बट जो प्राइमूला हो गया और जो जरबेराज हो गए जो मेरे पास हैं, ये पूरी धूप में सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। इनको थोड़ी सी सेमी शेड चाहिए होती है। जैसे आप देख सकते हो प्रिमुला के यहाँ पे बहुत अच्छे से फूल खिल रहे हैं, पर मैंने इसको शेडी एरिया में रखा है जहाँ पे जो धूप है वो थोड़ी सी कम आती है, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे की धूप आती है। और ये आप देख सकते हो अभी जरबेरास खिलने वाले हैं, जरबेरास में बर्ड्स आई हुई हैं। इनको मैं पूरी धूप में नहीं रख सकता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं इसके जो पत्ते हैं लाल होने शुरू हो जाते हैं और साथ में क्या होता है कि पीले भी पड़ने शुरू हो जाते हैं। पहले मैंने धूप में रख कर देखा था पर मेरा जरबेरा अच्छे से नहीं चला है।
इसलिए दोस्तों इसको फुल शेड में भी नहीं रखना है और पूरी धूप में भी नहीं रखना है। कम से कम दो घंटे की जो इनडायरेक्ट सनलाइट है इनको आनी चाहिए और उससे ज़्यादा आपको धूप में पौधा कभी भी नहीं रखना है। अगर आप माली से कोई भी पौधा खरीदते हो, पहले उसकी सनलाइट की रिक्वायरमेंट पूछें कि कितनी सनलाइट में वो चल सकता है। सो आपको ये चीज़ का भी ध्यान रखना है, जब भी आप कोई नया पौधा लेकर आते हो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, किस हिसाब से हमें उसको ग्रो करना है। उसके साथ आपका पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और बहुत सालों तक आपके घर पे रहेगा। तीसरा दोस्तों पॉइंट मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं अभी सभी के ऊपर पानी डाल रहा हूँ। ये जैसे हम दोस्तों पौधे में अगर डस्ट आ जाती है या फिर काफ़ी बार हम जब पानी दो चार दिन बाद हमने मिस्टिंग करनी होती है, हम ऐसे पानी अपने पौधे की फॉलिश पे डाल सकते हैं। पर याद रहे, मैं सिर्फ जो सामने वाले पौधे हैं जिन पे अभी फूल नहीं आए हैं उसके ऊपर ही डाल रहा हूँ। उसके पीछे पेटूनिया के फूल पड़े हैं। फूलों वाले पौधे के ऊपर आपको कभी भी पानी नहीं डालना है। जिनके ऊपर फूल खिले हुए हैं उनके साथ दोस्तों एक चीज़ की बहुत प्रॉब्लम रहती है कि पौधे की जो फ्लावरिंग होती है उसकी जो आप कह सकते हैं फ्लावरिंग की लाइफ बहुत छोटी रह जाती है, फ्लावर बहुत कम समय के लिए खिलना आ, खिलते हैं, फिर उसके बाद ये थोड़े थोड़े से मरना शुरू कर देते हैं। अगर हम इसके ऊपर पानी डालेंगे तो ये पौधा भी ख़राब हो सकता है, इसमें फंगस भी लग सकती है। इसीलिए जब भी आपके पौधे में फ्लावरिंग होती है कभी भी उसके ऊपर पानी ना छिड़कें, सिर्फ आपको वही पौधों के ऊपर छिड़कना है जो आपके पौधे हैं अभी फूल नहीं दे रहे हैं। ये दोस्तों बहुत सारे हम व्यूअर्स, मैं भी काफ़ी बार गलती करता था, पर फिर मैंने देखा कि जो हमारे पेटूनिया के पौधे हैं इनकी जो फ्लावरिंग है इसकी अगर हमें लाइफ बढ़ानी है फ्लावर्स की तो हमें इनके ऊपर पानी नहीं डालना चाहिए। वो अलग बात है अगर नेचुरली कोई बारिश आ जाती है उसको हम रोक नहीं सकते हैं, पर अपने तरफ से हमें कभी भी इनके ऊपर पानी नहीं डालना है। जब भी हम कोई मिस्टिंग करते हैं या पानी देते हैं फूलों को या फर्टिलाइज़र देते हैं, फर्टिलाइज़र कभी भी फ्लावरिंग के ऊपर आपका नहीं जाना चाहिए। आपका पौधा उसके साथ बहुत अच्छा रहेगा और खिलेगा भी बहुत बढ़िया तरीके से। अभी दोस्तों जो हमारा फोर्थ पॉइंट आता है वो है वाटरिंग के ऊपर। आप कहेंगे तो ये तो हमें पता है, बहुत बारी हमने सुना है कि सक्यूलेंट को कम पानी डालना चाहिए और जो नॉर्मल प्लांट्स होते हैं उनको कम। पर काफ़ी बार विंटर फ्लावर्स में भी ऐसे काफ़ी पौधे होते हैं। मैं आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कौन कौन से पौधे आपको पानी देकर डालना चाहिए, जिसमें से दोस्तों सबसे पहले आ जाता है आइस प्लांट। आइस प्लांट एक तो सक्यूलेंट है, ये तो चलो इसकी प्रॉपर्टी है, पर इसकी जड़ें भी बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं जिसको इतना पानी नहीं चाहिए होता है। मैं आपको कहूँगा कि मेरे हिसाब से मैं दूसरे पौधों को दो दिन में एक बार पानी डालता हूँ, अभी सर्दी है इसलिए दो दिन पड़ जाते हैं इनके बीच में, और इसको मैं चार दिन में डालता हूँ, क्योंकि दोस्तों इसका पूरा पानी सूखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो इसकी ग्रोथ है वहाँ रुक जाएगी। जब तक उसमें पानी नहीं जाएगा बाहर तो ये ग्रोथ वहाँ पर ही रोका, रोक रखेगा और उसके कारण काफ़ी बार हमारा पौधा अच्छे से नहीं खिल पाता है। इसलिए दोस्तों जब भी आप कोई पौधा लगाते हैं उसकी पानी की रिक्वायरमेंट आप नेट पे सर्च करें या फिर देखें कि पौधा कैसे आपको रिएक्ट कर रहा है ज़्यादा पानी देने के कारण या कम पानी देने के कारण। ऐसे ही दोस्तों बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जैसे हमारे पास डेलिया का पौधा है। डेलिया डेलिया का पौधा और गेंदे का पौधा ऐसे पौधे हैं जिनको रोज़ के रोज़ हमें पानी चेक करना पड़ता है। काफ़ी बार तो ये मांगते नहीं हैं, पर मैं थोड़ा बहुत इनके ऊपर मिस्ट कर देता हूँ, जिसके कारण इसमें जो मॉइस्चर लेवल है वो अच्छे से बना रहे। इसमें दोस्तों पत्ते बहुत जल्दी से पीले होने लग जाते हैं अगर हम इसका एक दिन भी पानी स्किप कर देंगे, अगर इसकी मिट्टी सूखी रहेगी, इसके कारण वो हम रिवाइव दोबारा से नहीं कर सकते। तो यही अच्छा रहता है कि थोड़ी बहुत अगर हम रोज़ के रोज़ इसके ऊपर मिस्टिंग करते रहें या थोड़ा सा शावरिंग के साथ पानी देते रहें तो इसके साथ इसमें मॉइस्चर लेवल बहुत अच्छा रहता है। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं दोस्तों जो आपके पौधे की ग्रोथ को, प्रोडक्टिविटी को ख़राब करती हैं, तो आपको ये चीज़ का भी अपने पौधे में ध्यान रखना चाहिए। और दोस्तों जो हमारा लास्ट पॉइंट है वो सभी पौधों के रिलेटेड है। क्या होता है, काफ़ी बार हमारे पास ऐसे पौधे होते हैं जिनको थोड़ी सी स्पेस चाहिए होती है फैलने के लिए, और काफ़ी पौधे ऐसे होते हैं जो अच्छे से अगर हम थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहें पौधों को उसमें भी अच्छे से रह लेते हैं। जैसे अगर आप बात करें, मेरे डेलिया के पौधे हैं, वही मैंने एक लाइन में रखे हैं चौदह पौधे, और पिछले जो मेरे पेटूनिया के पौधे हैं वो थोड़े से ज़्यादा हैं इससे, उसको भी थोड़ी सी स्पेस चाहिए वैसे पेटूनिया को, पर मैंने नहीं दी हुई है। डेलिया को थोड़ी सी मैंने दी है क्योंकि इनके पत्ते एक दूसरे के साथ लग रहे थे। ऐसे ही दोस्तों मैं और आपको दिखाता हूँ, जैसे आप देख सकते हो ये मैरीगोल्ड है। मैरीगोल्ड के इतना ज़्यादा बाहर स्प्रेडिंग नहीं होती, ये अंदर ही स्प्रेडिंग करते हैं। इनको मैंने साथ साथ में रखा हुआ है। अगर आप देखें जो ये वाले पौधे हैं थोड़े से क्राइजेंथेमम के, इनको मैंने थोड़ा सा दूर दूर रखा हुआ है। ऐसे ही दोस्तों आपको स्पेस मैनेजमेंट भी करनी आनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी बार अगर हम पौधे को बहुत ज़्यादा इकट्ठे रख देंगे तो वो पत्ते अच्छे से नहीं निकाल पाएंगे और इनकी जो फ्लावरिंग है अच्छे से नहीं हो पाएगी। और मैं आपको ये चीज़ बताना चाहूँगा, कभी भी फ्लावरिंग के ऊपर सिर्फ फोकस ना करें। पौधा वही अच्छा होता है जिसमें फ्लावरिंग भी अच्छे से हो, प्लांट्स के लीव्स भी अच्छे से आएँ और उसकी जो हेल्थ है वो भी बहुत बढ़िया रखे रहे। तो इसके कारण आपको फुली आपके पौधे के ऊपर देखना चाहिए कि कैसा आपका पौधा होना चाहिए, जिसमें जितनी स्पेस है उतनी आप प्रोवाइड करें, ताकि आपका पौधा एक दूसरे के साथ टकराए ना और आपका पौधा मर मरे ना। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है, पौधों को अच्छे से अगर स्पेस नहीं मिलेगी वो थोड़े से छोटे रह जाते हैं। आप मान लीजिए अगर मैं एक ही गमले में डेलिया के दो पौधे लगा दूं तो वो इतने अच्छे से नहीं बढ़ेंगे जितना वो एक पौधा एक गमले में बढ़ेगा। तो ऐसे ही दोस्तों आपको स्पेस मैनेजमेंट भी करनी आनी चाहिए, जिसके साथ आपके पौधे बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करेंगे। सो I hope दोस्तों आपको जो मैंने सभी चीज़ों का आपको बताया है कि आप कैसे अपने पौधों में सही कर सकते हो, कॉमन Gardening Mistakes रहती हैं, आपको सही लगा होगा और आप फॉलो भी करेंगे, उनको सुधारेंगे भी। और इसके अलावा अगर आपको कोई और चीज़ें जाननी है जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर भी जरूर करिए और साथ में जो हमारे न्यू व्यूअर्स होते हैं प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए करिए, जिसके साथ आपको सभी मेरी वीडियोज़ का अपडेट मिलेगा अगर आपको मेरी वीडियोज़ बढ़िया लगती हैं। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको कोई और प्लांट के बारे में जानकारी चाहिए या ऐसी ही गार्डनिंग टिप्स चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपना जो रिव्यू डालें, जिसके साथ मुझे पता चलेगा कि आपको कैसी वीडियोस चैनल पे अब देखने को पसंद रहती हैं, तो मैं वैसी ही वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँगा। So thank you for watching and मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।